नमस्कार दोस्तों, vle society में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज वीडियो में बात करेंगे CSC OTS registration process के बारे में। जिन भाइयों को नहीं पता बता दें कि bijli bill के भीतर जो माफ़ी की स्कीम चल रही है, वन टाइम सेटलमेंट स्कीम चल रही है, उसको ots scheme के नाम से जानते हैं, जिसके भीतर कैसे क्या करना है उसको बताने के लिए मैं आपको जो है आगे का पूरा प्रोसेस बताऊँगा डिजिटल सेवा पोर्टल के माध्यम से आप कैसे क्या कर सकते हो। लेकिन सबसे पहले बता देता हूँ कि ots में क्या क्या कवर है और इसकी लास्ट डेट क्या है, ठीक है। तो 8/11/2023 से 31/12/2023 तक ये स्कीम चलेगी, जिसके भीतर समस्त विद्युत भार के घरेलू, वाणिज्यिक, निजी नलकूप, निजी संस्थान, औद्योगिक श्रेणी के विद्युत उपभोक्ताओं के साथ चोरी के प्रकरणों में भी जुर्माने की राशि में छूट मिलेगी, ठीक है। यानी कि जो चोरी करते हुए पकड़े गए थे उन लोगों को भी इसके भीतर छूट मिलेगी। बाकी जितने भी प्रकार के विद्युत कनेक्शन धारक हैं जिनका भी bijli bill आता है उनका जो है अपना इस जो छूट चल रही है वन टाइम ots वाली, उसके भीतर उनको छूट मिलेगी। अपने खुद से इसकी Website पे जाकर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, नज़दीकी जनसेवा पे करवा सकते हैं। जल्दी आए, ज़्यादा छूट पाएँ तो csc के माध्यम से ही ये छूट वाला, क्योंकि bijli bill वगैरह के जमा करने का काम होता है csc के माध्यम से, तो ये छूट कैसे आप अपने कस्टमर्स को दिलाओगे पूरा प्रोसेस बताऊंगा। लेकिन उससे पहले चैनल पर नए हो तो Subscribe करने के साथ बेल आइकन जरूर दबाइएगा। vle society app पर नहीं है, ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ से भी आप हमसे जुड़े रह सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों बता देता हूँ कि एक ots registration करने के लिए सिंपली से आपको आ जाना होता है इलेक्ट्रिसिटी वाले ऑप्शन के भीतर, और यहाँ पे आने के बाद आपको जो है ots service का ऑप्शन दिख जाएगा, ठीक है। अगर आपको नहीं दिखता है या इस पर क्लिक करने के बाद ये नॉट सर्विस फाउंड ऐसा कुछ एरर आता है तो आपको परेशान नहीं होना है। सिंपली से जाना है आपको गूगल क्रोम की सेटिंग में, और उसके बाद आपको आ जाना है प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी, और उसके बाद देखो क्लियर ब्राउजिंग डाटा ऐसा करके आपको ऑप्शन आ जाएगा, जहां पे आपको ऑल टाइम का जो भी कुकीज़ और क्लियर डाटा है वो कर देना है। और इतना हो जाने के बाद दोबारा से आपको आ जाना है अपने डिजिटल सेवा पोर्टल पर। ये लॉग आउट हो चुका होगा। अगर आप चाहो तो अपना डिजिटल सेवा वाला पोर्टल के साथ साथ में अपना गूगल क्रोम भी बंद करके दोबारा से ओपन करके लॉगिन कर सकते हो। और डिजिटल सेवा पोर्टल को लॉगिन करने के बाद दोबारा से आपको इलेक्ट्रिसिटी वाले ऑप्शन में जाना है और जाने के बाद ots सर्विस वाले पे क्लिक कर देना है, ठीक है। तो इतना करते ही देखो आपके सामने से सारे जो ots के सर्विस प्रोवाइडर हैं, यानी कि जो भी विद्युत कंपनियां हैं, अगर आपके यहाँ पे जिस कंपनी से बिजली आती है उसका इसमें नाम दिख रहा है तो सिंपली से आपको जो है उस पर क्लिक कर लेना है। कंज्यूमर नंबर डालने के बाद आपको चेक एलिजिबिलिटी पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे कंज्यूमर नंबर डालने के बाद जैसे आप इंटर करोगे तो यहाँ पे कुछ इस तरीके की सीट आपके सामने खुल के आएगी, जहाँ पे आपको दो तरीके से पेमेंट करने की सुविधा दी जाएगी। एक तो वन टाइम पेमेंट, यानी कि एक बार में ही पेमेंट करके आप ख़त्म कर सकते हो, या फिर आप क्या कर सकते हो किस्तों में इसको पे कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे देखो 8 नवंबर से 30 नवंबर तक की डेट अभी शो कर रही है, क्योंकि अभी तीस नवंबर से पहले पहले हैं तो केवल एक ही ये टिक करने का ऑप्शन दिखेगा। और अगर आप इस चीज़ को एक दिसंबर के बाद में करेंगे तो ये वाला सेकंड वाला टिक करने का आएगा, ठीक है। लेकिन अभी इसमें फ़र्क क्या है, ये है कि अगर आप अभी 30 नवंबर से पहले पहले ओटीएस में रजिस्ट्रेशन करते हैं तो आपकी जो छूट रहेगी वो आपकी ज़्यादा रहेगी। यानी कि यहाँ पे देखो सत्रह सौ अट्ठासी रुपये छूट हो रही है और एक दिसंबर के बाद कर रहे हैं तो यहाँ पे पंद्रह सौ पैंसठ रुपये छूट रहे हैं। सोलह दिसंबर के बाद करेंगे तो यहाँ पे तेरह सौ इकतालीस रुपये छूट मिलेगी, ठीक है। ये तो हो गया छूट वाला अमाउंट, कितनी छूट मिलेगी। प्लस यहाँ पे देखो आपको जो है तीस परसेंट जो अमाउंट जमा करना है वो तीनों में ही, यानी कि जितना भी बिल है, दस हज़ार का बिल है मान लो, तो वहाँ पे उनको जो है तीन हज़ार रुपये तीस परसेंट यानी कि उसका जमा करना है, ठीक है। वो कब जमा करना है, वो रजिस्ट्रेशन की डेट को, यानी कि आठ नवंबर से तीस नवंबर के बीच में किसी भी डेट में जब रजिस्ट्रेशन करवाएंगे ओटीएस का तो तब जमा करनी है। बाकी ये सत्तर परसेंट जो पेमेंट है वो इस डेडलाइन से पहले, यानी कि अगर लास्ट डेट इसकी तीस नवंबर है इस स्लैब की, तो यहाँ पे तीस नवंबर से पहले पहले ये जमा करना होगा सत्तर परसेंट पेमेंट, ठीक है। अगर नहीं जमा कर पाते हैं तो ये फिर अमाउंट जो उन्होंने जमा किया है वो लफड़े में पड़ जाएगा, ठीक है, ये चीज़ है। और दूसरी चीज़, अगर किस्तों में करते हैं तो कैसे कर सकते हैं, जैसे आठ नवंबर से तीस नवंबर तक अगर किस्तों में जमा करते हैं तो यहाँ पे जो छूट मिलेगी वो पंद्रह सौ पैंसठ रुपये की मिलेगी। तीन किस्तों में इसको जमा कर सकते हैं। किस्त का जो एक किस्त का अमाउंट होगा वो पैंतालीस सौ अट्ठानवे रुपया होगा और तीस परसेंट जो रजिस्ट्रेशन अमाउंट है, यानी कि ओटीएस के भीतर रजिस्ट्रेशन करने के टाइम आपको, जैसे अभी रजिस्ट्रेशन में करता हूँ तो वहाँ पे मुझे छप्पन सौ चौबीस रुपये जमा करने होंगे, तब जाके वो रजिस्ट्रेशन माना जाएगा। और फिर तीन किस्तों में पैंतालीस सौ अट्ठानवे रुपये ये जमा करेंगे आठ नवंबर से तीस नवंबर के बीच में, तो पंद्रह सौ पैंसठ रुपये छूटेगा। एक दिसंबर के बाद करेंगे पंद्रह दिसंबर तक तो तेरह सौ इकतालीस रुपये की छूट मिलेगी। और अगर सोलह दिसंबर से तीस दिसंबर तक करेंगे तो इनको ग्यारह सौ अठारह रुपये की छूट मिलेगी। और तीन किस्तें ही रहेंगी, किस्तों का अमाउंट चेंज हो रहा है क्योंकि यहाँ पे जो छूट है वो कम ज़्यादा हो रही है, ठीक है। तो अभी जैसे कि क्लाइंट का जो बिल है वो बाईस हज़ार रुपये के अराउंड है, तो वो इंस्टॉलमेंट लेना चाह रहे हैं, तो किस्तों में करने के लिए यहाँ पे देखो जो है मैं आठ नवंबर से तीस नवंबर वाला जो डेट है वो यहाँ पे टिक कर देता हूँ और यहाँ पे रजिस्ट्रेशन पे क्लिक कर देना है, ठीक है। रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरीके की रसीद खुल के आ जाएगी, जिसका एक प्रिंट आउट कस्टमर को दे देना है। और यहाँ पे देखो जो है आपको अकाउंट आईडी नाम के साथ साथ में यहाँ पे आपको ब्याज दिखा रहा है कि इकतीस दस दो हज़ार तेईस तक कितना ब्याज लगा था, बाईस सौ पैंतीस रुपये ब्याज लगा था और इकतीस दस दो हज़ार तेईस तक अठारह हज़ार सात सौ अड़तालीस रुपये बिल बाकी था, ठीक है। अभी माफ़ी योग्य अधिकतम ब्याज है पंद्रह सौ पैंसठ रुपये, यानी कि बाईस सौ में से पंद्रह सौ पैंसठ माफ़ हो रहा है। पंजीकरण धनराशि यानी कि जो जितना अमाउंट हमारा जो अठारह हज़ार है उसके हिसाब से छप्पन सौ चौबीस रुपये हमें तीस परसेंट जमा करना है, तब ये ओटीएस का रजिस्ट्रेशन हमारा माना जाएगा। और ये एकमुश्त धनराशि तेरह हज़ार सात सौ पंचानबे रुपये, यानी कि ये हमें धनराशि बाकी तीन किस्तों में जमा करनी है, ठीक है। तो इसका प्रिंट आउट ले लेना है। और इतना प्रोसेस यानी कि रजिस्ट्रेशन कर लेने के बाद अब आपको ये तीस परसेंट वाला जो बिल जमा करना है उसके लिए आ जाना है बिल पेमेंट वाले सेक्शन में।
और यहाँ पे अपने स्टेट का सिलेक्शन करके आपको जो है जिस भी कंपनी से आपने रजिस्ट्रेशन किया है, जिस भी डिस्कॉम से रजिस्ट्रेशन किया है, उसको सेलेक्ट कर लेना है और फिर यहाँ पे आपको कंज्यूमर नंबर डाल देना है और फेच पे क्लिक कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों फेच करने के बाद आपके पास जो कंज्यूमर का आपने अभी रजिस्ट्रेशन किया था उसका पूरा का पूरा बिल अमाउंट यहाँ पे शो करेगा। वो क्यों करेगा? क्योंकि आपने OTS में रजिस्ट्रेशन कर दिया है, लेकिन जब तक OTS की रजिस्ट्रेशन फीस यानी कि जो भी आपकी 30% की किस्त थी, जब तक आप वो नहीं जमा करेंगे तब तक ये कंज्यूमर जो है OTS के भीतर कंसीडर नहीं किया जाएगा, ठीक है। तो जो भी आपका 30% का जो भी आपका है पेमेंट आप वो कर सकते हैं, या आप चाहो तो पूरा भी कर सकते हैं, लेकिन हमने यहाँ पे इंस्टॉलमेंट सेलेक्ट किया है इसलिए हम यहाँ पे 30% ही पेमेंट करेंगे। और ये 30% पेमेंट करने के बाद में ये जो कंज्यूमर है OTS के लिए हो जाएगा और इनकी जो भी किस्तें बनी हैं, जो भी टाइमिंग है, जिस भी लास्ट डेट है, ठीक है, जो भी इन्होंने टाइम फ्रेम सेलेक्ट किया था उससे पहले पहले इनको जो है बाकी की किस्तें अपने टाइम से जमा करनी है, तो भी जाके इनका ये वाला लाभ इसका मिलेगा, ठीक है। तो ये कुछ प्रोसेस था दोस्तों CSC के माध्यम से OTS registration का। आशा करता हूँ आपको प्रोसेस समझ में आया होगा। हालांकि इसके ऊपर मैंने एक डिटेल आर्टिकल भी लिख दिया है, गूगल पे जाके सर्च कर लेना बिजली बिल माफ़ी VLE society, इतना लिख के जैसे ही आप सर्च करोगे ऊपर आपको यूपी बिजली बिल माफ़ी आपको एक आर्टिकल लिखा हुआ मिल जाएगा। सिंपली से इस पर क्लिक कर लेना, वहाँ से आपको पूरा प्रोसेस बताया गया है कि किस तरीके से आप इसके भीतर क्या काम कर सकते हो। फिर भी अगर आपका कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में या vle society ऐप के माध्यम से लिख के ज़रूर बताएगा। मिलते हैं ऐसे किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।